पूरे जिले में congress का बंटाधार करने वाले, खुद का polling buth बुरी तरह हराने वाले सीहोर के सुरमा congress नेताओं की congress जिलाध्यक्ष बनने के लिए bhopal में कतार लगी हुई है। ऐसे में नेताओं के हाथ में आईना देना चाहिए। अवसरवादी स्वार्थी सीहोर के congress नेताओं, तुमको तो चुल्लू भर पानी में डूब मरना चाहिए। वरिष्ठ congress नेता पूर्व गवर्नर Dr.aziz kuraishi ने कही है। उन्होंने जिले में congress को लेकर गंभीर चिंता प्रकट करते हुए कहा कि लगातार सीहोर के अनेक नेताओं के प्रतिनिधि मंडल और कुछ नेता व्यक्तिगत रूप से लगातार bhopal आ रहे हैं और digvijay Singh और मुख्यमंत्री kamal nath से सीहोर जिला congress commetty अध्यक्ष अपनी पसंद का बनाने के लिए मिल रहे हैं। पूर्व गवर्नर डॉक्टर कुरैशी ने कहा कि इन नेताओं ने पूरे जिले में congress का बंटाधार कर दिया है और जहां तक कि अधिकांश सुरमा अपने निवास के polling buth भी नहीं जिता पाए, उनकी हिम्मत की दाद देनी चाहिए। लाखों रुपए खर्च करने, अनगिनत वाहनों और साधनों का इस्तेमाल करने, digvijay Singh जैसे नेता ने गली-गली और गांव-गांव चक्कर लगाने के बाद भी जो परिणाम और जिले के अन्य विधानसभा का आया है, क्या इस पर हमको चुल्लू भर पानी में नहीं डूब मरना चाहिए? कुरैशी ने आगे कहा कि लगभग पिछले पंद्रह वर्षों से सीहोर में फर्जी नेताओं की बाढ़ आई हुई है और इन नेताओं ने दिल्ली और bhopal में कुछ बड़े नेताओं की परिक्रमा करके जमीन नेताओं और कार्यकर्ताओं तथा indira gandhi के वफादार सिपाही हैं। और यह प्रतिबंध लगा देना चाहिए कि जो नेता अपने खुद का polling buth नहीं जीता पाए उसे कोई भी पद मांगने का अधिकार नहीं होना चाहिए। तथा indira gandhi के वफादार सिपाही हैं, जिन्होंने indira gandhi का झंडा उठाकर गिरफ्तारियां दी थी और हिंदुस्तान में सबसे पहले सीहोर में इंदिरा congress की जिला congress commetty का स्थापना की गई थी। आज उन्हें दरकिनार कर दिया गया और अवसरवादी और स्वार्थी तत्वों ने संगठन पर कब्जा कर लिया है। कुरैशी ने आगे मांग करते हुए कहा कि ऐसे नेताओं के हर एक के हाथ में आईना देना चाहिए और उनके अपने निवास polling buth के परिणाम की कॉपी भी देनी चाहिए कि उनके अपने पोलिंग पर congress के प्रति क्या योगदान रहा। इसके साथ-साथ इस बात की भी समीक्षा होनी चाहिए कि पिछले पंद्रह वर्षों से जिन नेताओं के हाथ में congress संगठन दिया गया और उन्हीं के कहने पर विधानसभा के टिकट दिए गए, उनके क्या परिणाम निकले और संगठन को कितनी मजबूती मिली। गवर्नर डॉक्टर कुरैशी ने मांग करते हुए कहा कि जिला congress commetty ऐसे तमाम स्वार्थी एवं निष्क्रिय लोगों से मुक्त कराना चाहिए और इंदिरा के पुराने वफादारों में और नए युवा शक्ति के हाथों में जिला congress commetty की बागडोर देनी चाहिए।